Hello guys, welcome to my YouTube channel आज हम लोगए electrostatic का एक basic जो topic है हमारा electric charge और उसकी properties इसके बारे में हम लोग आज पढ़ेंगे अगर electric charge की definition देखें तो electric charge की definition इस तरी किस होती है electric charge is a physical property of matter which causes matter to experience electric forces जाने की जिस property की वज़े से आपका क्या होता है कोई भी matter electric force को अपने अंदर experience कर सकता है उसे हम क्या बोलते हैं electric charge बोलते है electric charge मानलो अगर आपने create करना है कहीं पर या कहना है कि कोई body electrical charge है आप क्या कीजे किसी भी दो body को आपस में rub कीजे जैसे आपने क्या करा अपने सर में scale को rub करा फिर आप उसे कागज के टुकड़े के पास ले जाते हैं तो वो क्या होता है स्केल पे उपर को आके चिपक जाते हैं तो ऐसा होता है क्योंकि क्या होता है कि रब करने के वज़े से आप में क्या होता है इक स्टैटिक चार्ज डेवलप हो जाता है अब स्टैटिक चार्ज क्या होता है जब कोई बॉड़ी आपकी क्या है मोशन में नहीं है वह जगाव प नहीं होती है हमारे पास क्या होते हैं दो तरीके के चार्जे समने बना रखे हैं पॉजिटिव और नेगेटिव अब पॉजिटिव चार्ज के ऐसा आता है एक एटम होता है एटम में आपको पता है एलेक्ट्रॉन भी होते हैं और प्रोटॉन भी होते हैं प्रोटॉन पॉज जो electron है वो क्या हो जाएगा positively charged हो जाएगा तो इसलिए वो क्या होता है जब एक electron कम होने के वज़े से या proton जादा होने की वज़े से जो charge अकर होता है किसी body में उसे ही हम क्या बोलते है positive charge और इसे denote किसे किया जाता है प्लस साइन से भी कहीं पर दिखा दिया जाता है फिर है negative negative same इसका positive हो जाएगा जहाँ पर क्या होगा आपका electron जादा हो जाएगे proton कम हो जाएगे तो वहाँ भी क्या हो जाएगा आपका negative जानि कि कोई atom है वो क्या कर लेगा electrons को gain कर लेगा प्रोटोन तो इस तरीकी से जाए नहीं सकते तो electron को अगर हो जादा electron gain कर लेगा तो उस टाइम पर क्या हो जाएगा positively charge या नैस और negatively charge उसमें हो जाएगा फिर देखे प्रॉपरटी बेसिक प्रॉपरटीज है electric charges की इसमें एक चीज और यहाँ दखना कि like charge repels each other and unlike charge attract each other की like charge क्या होंगे अगर positive और positive है तो यह एक दूसरे को क्या करेंगे repel करेंगे और अगर positive और negative है तो यह दूसरे को क्या करेंगे attract करेंगे अब हम इसकी basic property के बारे में पढ़ते हैं तो सबसे पहले है additivity of electric charges additivity of electric charges इसके तो यह एक पूरी body है इसके किसी कोने पर 1 charge है किसी पर 2 charge है किसी पर 3 है किसी पर 4 charges है तो total इसमें charges कितने होंगे इनको add कर ज़वा 1, 2, 3 और इसे इस तरीके से 4 करके यहाँ पर total आप इसे क्या कर दीजे add कर दीजे इस तरीके से आप charges को normally आप जैसे अपनी algebraic sum करते हैं उसी तरीके से इसको कर सकते हैं अब अगर negative charge है, negative charge है तो उसी क्या करेंगे, minus करेंगे मान लिजे यहाँ पर क्या है मेरे पाद, एक body के एक किनारे पर आपके plus 2 charge है और एक किनारे पर आपका negative का 3 charge है, तो overall charge आपका minus का 1 आएगा इस तरीके से आएगा, यह हो गई आपके additivity of charges की बाद, इसमें मैंने इस तरीके से लिखाया, आप इसे एक बार पढ़ लिजिए अब बढ़ते हैं हम आगे, और अपने next property देखते हैं, वो है conservation of electric charges conservation आपने किसी भी चीज़ का conservation पढ़ा, इसका मतलब क्या होता है, कि आप उस चीज़ को नहीं create कर सकते हैं, नहीं उसे आप क्या कर सकते हैं, destroy कर सकते हैं यानि कि एक isolated system पे वो जितनी है, वो उतना ही रहेगा तो सेम ऐसी क्या है, यहाँ पे electric charges के लिए हैं, कि charge can neither be created nor be destroyed और एक isolated system में यह क्या हो सकता है, change नहीं होगा, simply लेकिन एक body से दूसरी body में यह क्या हो सकता है, transfer हो सकता है isolated system क्या है, isolated मान लीजे एक system है, इसमें नहीं कोई charge बाहर जा रहा है, और नहीं कोई charge इसमें अंदर आ रहा है मतलब कि बाहर के किसी charge का influence आप इस पे नहीं देख पा रहे हो, इस तरीके का आपका system क्या वा isolated system हो, कि जो पूरी तरीके से बंद है, उसमें नहीं कोई matter उसके बाहर जा सकता है, नहीं कोई उसके अंदर आ सकता है यह तो हो गए conservation of electric charge, अब है quantization of electric charge, यह बहुत ही important है, और इससे आपका क्या होता है, कभी कुछ numerical के terms में यह पूछा जाता है तो quantization of electric charge क्या बोलता है, आपकी सबसे छोटी unit होती है charge की, वो होती है e, यानि कि एक electron का charge ठीके electron या proton दोनों का charges equal होते हैं, तो आपने क्या लिखा, इसमें e करके आप इसे दिखाया तो बोलता है कि किसी भी body में जितने charge होंगे, वो हमेशा इसका integral multiple होगा, कभी भी इसके point का multiple नहीं होगा यानि कि आपका या तो 1 e हो सकता है, या अगर कोई भी charge नहीं है तो 0 e हो गया, या आपका 2 e हो सकता है लेकिन कभी भी 1.5 e या 2.5 e इस तरीके से नहीं आ सकता है अगर आपका इसका formula कैसे देख सकते हैं, q is equal to plus minus n e और n क्या है, याँ पे integral है, यानि कि 1, 2, 3, 4 के term में, यहाँ पे point के term में यह नहीं है फिर है आपका invariance of electric charge, invariance of electric charge का मतलब यह है कि अगर आपके कोई body, मान लिजए आपके body में कोई charges है, ठीक है, तो उन charges पे, जो वो charge है उस पे, उस body की speed का कोई फरक नहीं पड़ेगा यानि कि जितना charge उसमें 5, आपका 5 charge है, अगर वो body rest में है और फिर अगर वो motion पे जा रहे है, तो भी उसमें 5 ही charge रहेगा, वो change नहीं होगा नहीं वो speed के observer की speed पे depend करेगा, नहीं वो खुद की speed पे depend करेगा simple क्या होगा, वो जितना है वो उतना ही रहेगा, charges कभी भी change नहीं होगा मतलब, charges का जो magnitude है, वो change नहीं हो पाएगा तो charges का magnitude हमेशा क्या रहेगा, सेम रहेगा, यह तो हो गई हमारी basic property charges की अब मैं एक numerical लेकर आई हूँ, quantization of charge पे, देखे क्या है, बोल रहा है, can a body has 2.8 into 10 to the power minus 8 coulm of charge कि क्या body पे इतना charge हो सकता है, तो आपने क्या करा, quantization of charges पढ़ा, quantization of charges में आपको बता है कि n की value हमेशा क्या आने चाहिए, अगर ऐसा हुआ, तो वो नहीं हो सकता है, यानि कि वो charge की value नहीं हो सकती, आपको q की value यह दे रखे, e की value आपको बता होती है, 1.6 into 10 to the power minus 19 होती है, आप value रखे, q is equal to any, q की जगह पे आपने यह रखा, n की value आपने निकाल नहीं है, और e की जगह पे रखा, तो जब आप इसे solve करेंगे तो n की value आपके पास आई 17.5, यह point में आ रही है, या तो अगर यह 17 होती है यह 18 होती है तो चलता, यहाँ पर क्या हो रहा है यह point पे आ रही है, इसका मतलब यह possible नहीं है कि किसी भी body पे इ नेक्स वीडियो में मिलती हूं आप से एक नेक्स टॉपी के संग, तब तक के लिए टेक केर, गुडबाई